कि तो कई सामी तरफ से गूट नुजिंगल क्या रहे है कि सामी के नौ स्मार्टफोन को MIUI 13 का अपडेट मिलने माला है कैस बहुत ही जल्द तो कब से अपडेट मिलना स्टाट होगा और कौन-कौन से डिवाइस को अपडेट मिलना शुरू होगा तो कैस इस वीडियो में स्मार्टफोन को अपडेट मिलने माला है MIUI 13 का आपके पास स्मार्टफोन है और आप स्मार्टफोन करते हैं आप इस वीडियो को देखेगा क्योंकि इस अपडेट के बाद आपका जो मोबाइल चलाने के एक्ष्प्रियंस है काई सो बिल्कुली बदल जाएगा तो आप ल और कप से मिलने वाला है यह भी बताऊंगा तो कई सब्सक्राइब कर रहा है तो चैनल को अपडेट्स के रिलेटेट्स आपको हर एक देखने को मिलेगी जैसा वाटसफ हो गया सब्सक्राइब कर देखने को मिलेगा तो गाइस अगर जो आप भी करते हैं तो आपके लिए बहुत अच्छी ख़बर है जल्दी आपको अपने मौझूदा स्वामी फोन में एक दम नया एक्सप्रेंस देखने को मिलेगा गाइस द्रस्वामी बहुत जल्द अगला वर्जिन जारी करेगा अफवाव और लिक से पता चलता है कि गाइस अपकमिंग एम आई यूवाई वर्जिन को एम आई यूवाई 13 कहा जा रहा है जो इस सल के अंत तक यानि दिसंबर में आपको देखने को मिलेगा अभी तक कोई भी निशी तारिक खुलासा नहीं हुआ है हलांकि एक नहीं रूपर्ट में कुछ एलिज़िवर्ड डिवाईस के नाम का खुलासा किया गया गाइस तो सौमी का अनुसार गाइस नाइन सौमी स्मार्टफोन को पहले बैच में लेटेस्ट एम आई यूवाई का अपडेट देखने को मिलेगा गाइस यहां पुष्ट की गए कि इन फोन के नाम एमाई यूवाई 13 के सोर्स कोड के अंदर सामने आ हैं गाइस तो आपको हम बता देते हैं कि यहां पे कौन-कौन से स्मार्टफोन को अपडेट देखने को मिलेगा गाइस तो गाइस यहां पे जो सबसे पहला नंबर आ र दूसरे नमर पर रहा थाइस सामी एमई ए-्म लेवन द्षय नमर पू आ रहा है सोमी एमेई एवन प्रो छौंद नमर पार रहा है सामी एमई एलेवन ने ल्ट्रा पांच नोर पार रहा है सौंवी एमई एंड मन लैट चैंठ लम पार गई सांब मिए ripping उसके बाद आथव इन सभी नोव स्मार्टफोन को दिसंबर के मन्त से अपडेट मिलना स्टार्ट हो जाएगा तो जब भी अपडेट आएगा इस पे आपको देखने को मिल जाएगा तो उपर बताएगा फोन को पहले बैच में अपडेट प्राप्त होने की उमीद है से इलिवल फोन 2022 में इसे प्राप्त कर लेंगे हम अभी इस्पिकेशन रिलीट की परतिच्छा कर रहें गाईस इस मन्ट फोन निर्मता ने इस साल जून के महिने में नए माई वाई वर्जन की घोंसरा की थी नया सफ्ट्वेर वर्जन कई पर्फर्फर्मेंस और बैटरी अप्टिमाइजेशन में कई बदला और सुधार लाता है माई यू आपरेटिंग सिस्टम एक नया यू आई डिजाइन भी लाएगा कंपनी का दावा है कि नया ओएस ओवर आल यूजर एक्सपरियेंस में काफी सुधार करें गाईस तो लेटरी अप्रमेशन को रिड्यमी नोट 11 प्रो की बेटरी लाइप के लिए आगे बढ़ाया है हाल हिसमें घोसित लदाओ लाता है और अटमेक या आटमिक मेंमरी फीचर लाता है जो उप्यों करता हो को बेग्रांड में अधिक येप चलाने की अनुमतित देता है तो का बहुत ही जब जब सब्डिट होने वाला है तो चैनल को सब्सक्राइब लिजेगा और वीडियो अच्छी लगे तो लाइक किजेगा तो आज के वीडियों बस मिलते हैं नेस वीडियों में तब तक के लिए बाय बाय नमस्कार जय हिंग जय भारत